हेलो एव्रिवन आप सभी कुश्छन है मैं चारू आपका स्वागत करती हूं एक्जाम जैनल में आज के सेशन में हम वोकाब वर्ल्ड का एपिसुट टू करने वाले हैं इसले वाले में हमने कि सेनोनिम्स करें इसका आयए बटन यहां पर आजाएगा 20 फुक्तिर रहें करें तें अर्ट मे इस सेशं में हम वन वह सब्सेट्टिुट करने वाले यह एं कि कि हैं वंद्ड सब्सेट्टि鼓 टरेंगे को हैं और 20 प्लस करंगी 20 plus आपके words substitute होंगे with pictures, images के साल, इससे हम easily सारे words को समझ पाएं with Hindi explanation, ठीक है? तो चलिए, without wasting any time, let's start this session. यह रहा फर्स्ट रभा है, deliqus, deliqus देखके आपको पता चल रहे है, इस image में, कि यह ice है, और यह धर इसके around water है, और यह melt हो रहा है, तो इसका मतलब क्या है, कि यह कुछ melt से related है, तो यह word क्या है, to become liquid, typically during decomposition, decomposition यानि सढ़ते वक्त जो है, अगर वो चीज़ जो liquid बन रही है, उसे हम deliqus कहते हैं, आगे, demogog, demogog का मतलब होता है, कोई भी political leader, जो masses को खुश कर सकते हैं, ठीक है, a political leader appealing to popular desire and prejudice of the population, जैसे कि example में आप देखे लो, Donald Trump ले सपते हैं, जैसे, Donald Trump जो है, let's make America great again का slogan भी आता है, तो इससे क्या था, Americans जो थे, they can relate to him and his ideas, to the masses, तो इस वज़े से, he can be known as a demogog, आगे, denigrate, इस image से आपको पता सच है, कि यहाँ पर एक लड़की साड है, और यहाँ पर कुछ negative, कुछ आपके tablet से निकल के आ रहे हैं, तो social media में है, कुछ criticize, कुछ negative बोल रहे हैं, और यह लड़की सोज़े से साड है, तो denigrate का मतलब यही है, to criticize unfairly, ठीक है, गलत तरीके से किसी को बोलना, आगे, dependent, dependent, इसमें देखिए, यह एक image है, जिसमें, कोर्ट में बेठे हैं, यह जज हैं, और यहाँ पेपर में पढ़ रहे हैं कुछ, ठीक है, तो वो क्या पढ़ रहे हैं, वो एक appeal पढ़ रहे हैं, एक testimony पढ़ रहे हैं, किसी इंसान की, ठीक है, जो वहाँ पे आया नहीं, तो dependent का मतलब यह होता है, एक आदली जो written testimony दे रहा है, कोर्ट के law में यूज़ होने के लिए, यह तो यहाँ पे present है, तो यह नहीं मानर जाएगा, जिसने जो नहीं है यहाँ पे present, और उसने अपने लिखित में जो दिया है, testimony यानि लिखित में अपनी गवाही, जो दी है, उसको यहाँ पे बोला जाता है, deponent, आगे, depraved, depraved का मतलब होता है, morally corrupt, morally corrupt का मतलब है, कि नैतिक रूप से, वो इंसान ध्रष्ट है, एक्जाम्पल ले लो, आप जिसे assassination हो गया, assassinators जो होते हैं, जो murder करते हैं, वो पैसो के लिए murder करते हैं, लोगों का, ठीक है, तो उनका कोई moral ground नहीं है, कि नहीं लोगों को मारना चाहिए, क्योंकि वो पैसो से कर रहे हैं, तो इसलिए उनका, they are depraved people, ठीक है, morally corrupt, आगे, deprecate, इसमें इमें दिख रहे हैं, कि यहाँ प बहुत ही जादा disapprovement में है, disagreement में जैसे इसलिए को देख सकते हैं, तो duplicate का मतलब यह है, to feel and express strong disapproval, इसी चीज़ के लिए, बहुत ही जादा तरीके से against दिखाना की disapproval की भाई, यह तो मैं नहीं मानता हूं, ठीक है, आँ सहमती दिखाना, इसे हम कहते हैं, deprecate, आगे, deranged, यह में सापको दिख रहे हैं, यह क्लड़की है, इसके आँक में ऐसे गोई-गोल है, मतलब उसको चकर आ रहे हैं, she is not well, और वो कैसे भी इदर-दर सिर्फ गलत मूफ कर रही हैं, तो deranged का मतलब यह है, unable to think clearly because of mental illness, किसी मानसिक बिमारी की वज़े से आप सही इसे नहीं सोच पारे, उसे deranged केते हैं, deranged person हो गया, ठीक है, आगे, derelict, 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 इसमें देखिए, एक बच्चा बैठावा है, और वो कह रहे है, नीड़ जॉब का साइन लगावा है, तो इसका मतलब यह है, कि ए person without a home, और a job, और property, कोई इंसान जिसके पास ना घर है, ना भी है, ना ही कोई ठिकाना, यानि की, property, घर, तो इसे, derelict केते हैं, example ले लिजे, aspirants, us, ठीक है, ना हमारा कोई घर है, ना कोई नौक्ती है, ना कोई property, तो हम लोग जाएं, वो, या, derelict, ठीक है, अब नेक्स पे चलते हैं, destitute, destitute, derelict का एक और थोड़ा और लेवल negative है, ठीक नहीं नहीं मिल रहा है, जैसे अफ्रिकन होग जोते हैं, जिनको पानी तक भी साफ drinking water नहीं मिल रहा, उनको destitute होला जाता है, जैसे इस इमेज में देखिए, कि ये बंदा जो है, वो, सड़क के किनारे जो है, सो रहा है, तो destitute means a person without money, food and other things necessary for life, मतलब, basic necessity is उस बंदे की नही as distributed, a person is known as distributed, आगे, devious, ये image आपको दिख रही है, इसमें ये ऐसे evil सी हसी हसर है, तो ये पता चाहिए, ये नेगेटिव कॉनटेशन में है, तो devious का मतलब होता है, एक skillful use of underhand tactics to achieve goals, यानि की, दो नमबर के तरीके से अपना काम निकलवाना, ठीक है, आगे चलते हैं, डाइलेटांटे, डाइलेटांटे का मतलब क्या है, इसमें आपको image दिख रही है, जिसमें ये बंदी जो है, वो confused है कि वो क्या करें, ठीक है, तो डाइलेटांटे का मतलब ही होता है, a dabbler in the art and literature, यानि यानि की unsure कि उसने commitment नहीं दे रखा, not committed, पूरी तर यानि केसे, कभी वो art में घुच जाता है, उसे लगता है कि मैं art में जाओंगा, कभी फिर वो literature में घुच जाता है, कि मैं को books लिखने है, कभी वो कहता है कि उसको painting अभी कह रहा है, मतलब अगर अगर अम लेमें टांटे का है, वो books लिखने है, लेकिन हो किसी से भी एके follow कर रहा clearly, तो that person is known as deleter, ठीक है, आगे, dirge, dirge, ठीक है, इसमें आप image देखिए, mean वाली image है, तो यह funeral में जा रहे हैं, तो इसमें singing जो होती है funeral में, उसको हम dirge कहते है, a song sung in the past at a funeral, और a dead person is known as dirge, ठीक है, आगे चलते हैं, disenfranchisement, disenfranchisement का मतलब क्या होता है, यह देखिए, यहाँ पर एक बंदा vote कर रहा है, ठीक है, और इसके आगे, अगर मैं एक cross लगा दू, ठीक है, not allowed to vote, तो यह बन जाती है हमारी disenfranchisement, यानि कि the state of being deprived of a right or privilege, especially the right to vote, किसी का right to vote अगर आप ले लेते हैं, तो उसे disenfranchisement कहते हैं, कि जैसे कि हमें country में 18 plus सभी, everyone is allowed to vote, अगर कुछ 18 सालों को वालों को अलाओ ना किया जाए, या फिर विमन को बना कर दिया जाए, तो that is known as disenfranchisement, आगे चल देखिए, ड्रे, इसमें आपको क्या पता चल रहे है, ड्रे को देखिए, यह एक ही गोहसला है, और उसमें यह गिलहरी सोरी है, तो ड्रे यह गोहसला होता है, गिलहरी का, उसे हम ड्रे कहते हैं, आगे, डॉर्सल, इमेज में क्या दिख रहे है कि डॉर्सल के हिसाब से, यह देखिए, यहाँ पे इसकी एक बैग है, और उस बैग को हम डॉर्सल कहते हैं, ठीक है, तो सेंगी मतलब होता है, डॉर्सल means related to back, पीछे हमाई पीछे से related, किसी भी चीज से पीछे से related, हमाई पीछे हो गई है, हमारे हाथ के पीछे का, यह सब जो है, जो है, जो है, उसके पाम के पीछे का भी, that is also known as dorsal, ठीक है, आगे, डॉर्वेनिया, डॉर्वेनिया, इसमें देखिए, वर्ल्ड बनावे, इसमें ट्रावल मतलब ही होता है, मेनिया for travel, मेनिया यानि, craze, या love, बहुत जाधा love जो होता है, a lot of love, उसे craze भी बोल सकते है, for traveling, सेर करने का, उसे डॉर्मेनिया कहते हैं, उस इंसान को, आगे, डॉल, डॉल तो पता ही चाहता है, कि इहां पे दो लोग फाइट कर देखिए, तो contest between two people to settle a point of honor, मतलब अपना honor के लिए जो लडाई होती है, उसे हम dual कहते हैं, आगे, defense, देखिए, समेच में, एक बच्चा उसने अपने कान बन कर ली हो, पीछे मम्मी है, वो कुछ-कुछ बोल रही है, लेकिन वो सुननी नहीं रहा है, तो मम्मी कुछ बोल रही है, उसको नहीं मानन नहीं सुनना, तो defiance का मतलब भी यहीं होता है, open refusal to obey the orders, यानि कुल के बोलन है कि वाई, मैं तो नहीं सुननी आपकी, तो that is known as defiance, तो this kid is in defiance, ठीक है, कर्नल, इसमें आप इमेज में देखे, यह क्या है, यह खुबानी है, खुबानी आप्रिकॉर्ट, और इसके बीच में एक वीज है और वीज के अंदर भी वो निकलते है, इसमें से बदाम है ना, आपने देखा होगा, तो उस चीज को हम कर्नल बोलते हैं, कर्नल जो है, वो कहां सब्सक्राइब कि इतनी अच्छी भी नहीं है लेकिन आप समाझ गयोंगे कि कि इस इस नोन आज करने मीनिंग देख लेगा तो सॉफ्ट इन पार्ट ऑफ अनट और फ्रूट स्टोन इस नोन आज करनल आगे नेल नेल होता है आप देखिए यहां पर एक बेल दिखती है आपको और एक बहुती साहट सा लग रही है ब्लाक और वाइट है चीले होड रही है तो नेल का मतलब यही होता है आज के इस सेशन में हमारे 20 वर्ड वन वर्ड सब्सेट्यूट ठीक है विद इमेजिस आई होप यह सेशन आपको अच्छा लगा होगा और कुछ नया सीखने को मिला होगा और काफी आपको वर्ड इसमें से रिटेन करने में हेल्फुल लगेगा अगर यह सेशन आपको अच्छा लगा है तो फिल जी हर चीज की जैसे माथ्स, इंग्लेश, जी के और मौक टेस्ट डाल जी हूँ ठीक है यह अभी मैंने रीसेंटी स्टार्ट किये एगे सीरीज तो प्लीज प्लीज और जो वीडियोस है उन्हें भी जरूर देखें थांक यू एवर्यवान टेक केर बाई